हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का बहुत स्वागत है UGC NET Adda247 के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है संस्कृति और अगर आप सभी भी अपने जीवन में PhD करने का सपना देखते हैं तो भारत की एक बहुत ही फेमस सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि बेस्ड है मध्य प्रदेश में, आप मेरे पीछे देख भी सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट खुली हुई है, Dr. Hari singh Gaur विश्वविद्यालय या Dr. Hari singh Gaur University जो कि मध्य प्रदेश के सागर डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ से PhD की 200 से ज़्यादा सीटें निकली हुई हैं। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि क्या-क्या प्रोविजंस हैं, एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो कब होगा, कैसे आप अ, इस यूनिवर्सिटी में PhD के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इंटरव्यू जो है उसके क्या प्रावधान हैं, क्या आ, क्या आपका नेट JRF अगर नहीं है तो भी आप PhD के लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। चलिए तो फटाफट से शुरू करते हैं। तब तक आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप सभी को हमारी पूरी UGC NET Adda247 की जो टीम है उसके एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, है ना, पसंद आ रहे हैं, आपको लग रहा है कि पूरी की पूरी टीम पेपर वन और पेपर टू के ढेर सारे पेपर्स के साथ बहुत मेहनत कर रही है और इस तरीके के नोटिफिकेशंस भी आप सभी के लिए लेकर के आती है, तो सेशन को लाइक ज़रूर करें। एंड अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर आ रहे हैं तो तब तक सेशन को सॉरी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। 2023 वाले साइकिल के लिए PhD के लिए क्या निकला हुआ है, एडमिशन ब्रोशर निकला हुआ है। 2023-24 वाला जो साइकिल होगा उसके PhD के लिए 200 से प्लस सीटें हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को सीट्स वाले ही पार्ट पर ले चलती हूँ जहाँ पे सीटों के बारे में बताया गया है कि किस सब्जेक्ट से कौन सी सीटें हैं। इसके बाद हम बाकी बातचीत करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे पेज नंबर, इस ब्रोशर को मैं अपने टेलीग्राम लिंक पर भी शेयर कर दूंगी, अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी, संस्कृति जैन ऑफिशियल नाम है। बाकी देख लीजिए कि जो PhD की एडमिशन की सीट्स हैं उसमें एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में तीन सीटें हैं, एंथ्रोपोलॉजी में चार सीटें हैं, अप्लाइड जियोलॉजी में एक है, microbiology, botany, business management, chemistry, commerce में देखिए कॉमर्स में पंद्रह सीटें हैं, criminology, economics, education, English, forensic science, geography, Hindi, history, journalism, library sciences, linguistic, mathematics, music, pharmaceutical, physics, political science and public administration, psychology, adult education, Sanskrit, sociology, Urdu, zoology, fine arts, performing arts, environmental science जिसे आप EVS भी कहते हैं, Vedic studies, centre for studies on indigenous knowledge and statistics, ऐसे मिलाकर के छत्तीस ऐसे विषय हैं, छत्तीस ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जहां से ढेर सारी PhD की सीट्स निकली हुई हैं। Dr. Hari singh Gaur University में टोटल 202 सीटें जो हैं वो आई हुई हैं। मैं फिर आपको याद दिला दूं, Dr. Hari singh Gaur University जो है वो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, मतलब कि बहुत you know एक वेटेज होता है, वैल्यू होती है सेंट्रल यूनिवर्सिटी से Phd करने का हमेशा बच्चों का सपना होता है। तो a very very golden opportunity for all of you कि आप सभी इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर के क्या कर सकते हैं, अपनी PhD कर सकते हैं। चलिए अब स्टार्टिंग से देखते हैं कि क्या-क्या बातें हैं, किन-किन बातों के बारे में जिक्र किया गया है इस ब्रोशर में और आप कैसे PhD के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं कि मैम मेरा नेट जेआरएफ नहीं है, आप सभी भी इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं और अगर आपका नेट या जेआरएफ है तो भी आप एलिजिबल हैं। तो दोनों प्रकार के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, ठीक है जी। फॉर्म केवल और केवल ऑनलाइन ही सबमिट होंगे। फॉर्म जो है वो केवल और केवल ऑनलाइन ही सबमिट होंगे। आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है Dr. Hari singh Gaur University की, ये रही वो वेबसाइट, उस पर जाके क्लिक कर लेना है और उसके बाद एडमिशन वाला जो सेक्शन है उस पर जा करके क्या करिएगा, अपना फॉर्म फिल कर लीजिएगा। इस ब्रोशर में लास्ट में बहुत डिटेल में भी दिया गया है, अगर आपको फॉर्म भरने में मदद चाहिए तो इस ब्रोशर को लास्ट वाला जो पार्ट है उसको पढ़ लीजिएगा। अच्छा, कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं? तो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मास्टर्स किया हुआ है पचपन प्रतिशत से, वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, मास्टर्स आपका पचपन प्रतिशत से कम है, फिफ्टी फोर है, फिफ्टी थ्री है, फिफ्टी परसेंट है, तब आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। एस टी एस सी और OBC non creamy layer community के जो लोग हैं उनको पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत का रिलैक्सेशन है और उनके लिए जो you know benchmark है वो है फिफ्टी परसेंट आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में कैटेगरी के लिए, राइट। अब मैम मेरा तो नेट जेआरएफ है तो क्या होगा, या मैम मेरा तो नेट जेआरएफ नहीं है लेकिन पचपन प्रतिशत से ज़्यादा है एमए में तो क्या होगा? तो ऐसे स्टूडेंट्स जिनका नेट, वो सीधे इंटरव्यू के लिए जाएंगे, ठीक है ना, उनका सीधे क्या होगा, उनका सीधे इंटरव्यू होगा। लेकिन जो भी स्टूडेंट्स जिनका नेट या जेआरएफ नहीं है, ठीक है, जिनका क्या नहीं है, जिनका नेट या जेआरएफ नहीं है, उन्हें एंट्रेंस टेस्ट देना होगा और उसके बाद फिर वो क्या है, उसके बाद फिर वो इंटरव्यू में जाएंगे, ठीक है। तो एंट्रेंस टेस्ट आपको क्वालिफाई करना होगा, जिसके मार्क्स आपको मिलेंगे और वो मार्क्स आपके जुड़ेंगे भी, एंड then फिर इंटरव्यू में जाएंगे। तो जिन बच्चों का नेट जेआरएफ है वो डायरेक्टली इंटरव्यू में आ रहे हैं। अगर आपका नेट जेआरएफ नहीं है तो आप एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हो, उसको क्वालिफाई कर रहे हो और फिर आप इंटरव्यू के लिए आ रहे हो। और फिर इन सारे बच्चों का कलेक्टिवली एक साथ क्या होगा, इंटरव्यू होगा एंड एक कॉमन मेरिट लिस्ट बनेगी। जो भी उस कट ऑफ में आएगा, मेरिट लिस्ट में आएगा, उसको PhD की सीट मिलेगी, ठीक है। एंट्रेंस टेस्ट में दो हिस्से होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी। एंट्रेंस टेस्ट में कितने हिस्से होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी होगा। अच्छा, जिनका नेट जेआरएफ अगर वो चाहें तो वो भी क्या कर सकते हैं, ये एग्जाम दे सकते हैं अगर तुम्हें ज़्यादा खतरों के खिलाड़ी बनना है तो, ठीक है। पार्ट ए में क्या होगा, जैसे हर यूनिवर्सिटी में होता है बिल्कुल लगभग सेम ही है पैटर्न की। पार्ट ए सौ नंबर का आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा, पचास और पचास। पार्ट ए में पार्ट सौ क्वेश्चंस, माफ करिए सौ क्वेश्चंस होंगे और सत्तर नंबर का पेपर होगा, जीरो पॉइंट सेवन मार्क्स जो हैं वो हर एक क्वेश्चन पर मिलेंगे आपको सही करने पर।
आधे आधे होंगे, पचास क्वेश्चन इधर पचास क्वेश्चन उधर। पार्ट ए में आपसे रिसर्च मेथडोलॉजी से प्रश्न पूछे जाएंगे, पार्ट बी में आपका अपना कोर सब्जेक्ट होगा। पार्ट ए में रिसर्च मेथडोलॉजी, पार्ट बी में आपका अपना कोर सब्जेक्ट। अगर राजनीति विज्ञान है तो राजनीति विज्ञान, हिंदी है तो हिंदी, अंग्रेजी है तो अंग्रेजी, ईवीएस है तो ईवीएस, या फॉर that matter जो भी सब्जेक्ट है। लेकिन पार्ट ए में रिसर्च मेथडोलॉजी के पचास क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। सारे क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने पचास प्रतिशत से ज़्यादा स्कोर किया है एंट्रेंस टेस्ट में, केवल उन्हीं बच्चों को इंटरव्यू के लिए एलिजिबल माना जाएगा, ठीक है। उन्हीं बच्चों को एलिजिबल माना जाएगा इंटरव्यू के लिए और उन्हीं लोगों को कॉल आएगी। पचास प्रतिशत से अगर आप कम यहाँ पे इन एंट्रेंस टेस्ट में स्कोर करते हैं तो आपको नहीं बुलाया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। तो जिनका नेट जेआरएफ है वो डायरेक्टली इंटरव्यू में जा सकते हैं, उनके लिए डायरेक्ट उनके लिए एग्जेम्पशन है। जिनके पास नेट जेआरएफ नहीं है उनके लिए भी प्रावधान है कि वो एंट्रेंस दें, एंट्रेंस को पचास प्रतिशत से ज़्यादा मार्क्स के साथ क्वालिफाई करें एंड then फिर इंटरव्यू में क्या करें, इंटरव्यू में वो बच्चे अपीयर कर सकते हैं। यहाँ पे भी पाँच प्रतिशत का जो रिलैक्सेशन है वो है। इसके बाद फिर क्या होगा, कलेक्टिवली जो सभी लोग हैं सभी का क्या होगा, डिपार्टमेंट वाइज अपना अपना वाइवा होगा, जिसमें आपसे आ, आपकी रिसर्च करने की कैपेबिलिटी, आपका इंटेलेक्ट, आपका नॉलेज बेस, इन सारी चीज़ों को क्या किया जाएगा, इन सारी चीज़ों को टेस्ट किया जाएगा। अब मार्क्स का क्या होगा, तो मार्क्स का देखो ऐसा है कि जो बच्चे एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं, मार्क्स को ध्यान से सुनना, दो प्रकार के बच्चे हैं, है ना। एक है जो डायरेक्ट इंटरव्यू में आ रहे हैं, है ना, जो डायरेक्ट इंटरव्यू में आ रहे हैं, कौन से बच्चे हैं, जिनका नेट है, ठीक है, जिनका नेट है, इनका सौ नंबर का इंटरव्यू होगा, सीधे सौ नंबर का इंटरव्यू होगा, ठीक है। कितने नंबर का होगा, सौ नंबर का। अच्छा, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो कि एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं और उसके बाद फिर इंटरव्यू दे रहे हैं, ठीक है, तो इनका एंट्रेंस टेस्ट के सत्तर नंबर, राइट, एंट्रेंस टेस्ट के सत्तर नंबर में से जो भी मार्क्स होंगे और प्लस थर्टी नंबर का इनका इंटरव्यू होगा, ठीक है, राइट। एंड दोनों के हंड्रेड हंड्रेड हो गए, जिनका जिनका जो बच्चे एंट्रेंस एंट्रेंस टेस्ट से एग्जेम्प्टेड हैं उनका भी, और जो बच्चे की, ठीक है जी। तो ये तो हो गया आपके एंट्रेंस के बारे में कि एंट्रेंस कौन कौन दे सकता है, कैसे देगा, क्या नंबर होंगे, इंटरव्यू का क्या कैसा है, ठीक। अगर आपको यहाँ पे क्या करना है, ये हमारी सीट्स वाली बात आ गई जिससे हमने अपना डिस्कशन स्टार्ट किया था, दो सौ दो सीटें हैं। अच्छा, अब थोड़ा सा ना और क्या करते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। मार्च टेंटेटिव है अभी ये, लेकिन हाँ एक्सपेक्टेड है कि सत्रह मार्च को संडे के दिन क्या होने वाला है, आप सभी का एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है, ठीक है जी, सत्रह मार्च को संडे के दिन, ठीक, ओके। सेंटर जो है वो मध्य प्रदेश केवल सिंगौर यूनिवर्सिटी का कैंपस है, वहीं पर है, ठीक है, राइट, वहीं पर ही केवल और केवल आपका एग्जाम होगा। तो ये मत समझिएगा कि मैं तो इस राज्य की हूँ या मैं उस राज्य का हूँ, मेरे घर पे आके एग्जाम हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको यहाँ जाना पड़ेगा और एग्जाम देना पड़ेगा।
फॉर्म ऑनलाइन भरे जाएंगे, एग्जाम ऑफलाइन होगा, ओएमआर वाला होगा एंड एमसीक्यू रहेंगे उसमें, ठीक है। आ गया समझ? फॉर्म जो है आपका वो ऑनलाइन भरा जाएगा, लेकिन एग्जाम जो है वो ऑफलाइन होगा, ठीक है। अच्छा, अब पेपर के बारे में सौ नम-, सौ क्वेश्चंस का पेपर होगा, सत्तर नंबर रहेंगे और उसमें भी आधे आधे। पार्ट ए में पचास क्वेश्चन है रिसर्च मेथोडोलॉजी, पार्ट बी में आपका अपना सब्जेक्ट है जिसमें क्या रहेगा, पचास क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन को सही मार्क करने पे आपको ज़ीरो पॉइंट सेवन मार्क्स मिलने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पे ओएमआर लिखा हुआ है, मतलब कि आपका जो एग्जाम है वो कैसा होगा, एग्जाम ऑफलाइन होगा, एग्जाम ऑफलाइन होगा, ओएमआर शीट वाला होगा, फॉर्म आपको ऑनलाइन भरने, ठीक है। ब्लैक और ब्लू पेन का यूज कर सकते हैं, बाकी सारी चीजें दी हुई हैं, प्लीज एक बार पढ़ लीजिएगा। ओके जी, प्लीज एक बार क्या करिएगा, पढ़ लीजिएगा। चलिए, तो बस इतना ही बात करनी थी, डेट्स आपको मैंने बता ही दी है। प्लीज़ सही समय पर डेट्स के अंदर अंदर ही क्या करिएगा, फॉर्म भर लीजिएगा, ताकि ऐसा ना हो कि फॉर्म छूट जाए फिर मन में मनाल, मलाल रह जाए कि यार मैं तो अप्लाई कर सकती थी लेकिन मैं नहीं कर पाई, ठीक है जी। ओके, कोई और प्रश्न अगर है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, बिल्कुल आप सभी के लिए क्या किया जाएगा, एक अलग से और वीडियो बना दिया जाएगा। इस पूरे प्रोसेस की जो एंट्रेंस टेस्ट की फ़ीस है वो वन थाउजेंड रुपीज़ है एंड अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग चीज़ें भी हैं। पूरा ब्रोशर एक बार पढ़ लीजिएगा, इसके बाद ही अप्लाई करिएगा, ठीक है। पूरा ब्रोशर पढ़ लीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, इसकी फ़ोटोज़ वगैरह भी लगी हुई हैं ब्रोशर में, तो आपको हेल्प हो जाने वाली है, ठीक है। ज़रूर अप्लाई करें, अच्छी खासी सीटें हैं यार, कम से कम अगर सेंट्रल यूनिवर्सिटी से आपको PhD करने का मौका मिल रहा है तो I feel that you should not miss this opportunity. Thank you so much for watching. और अगर आप नेट जेआरएफ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं बेहतरीन तरीके से, पेपर वन और पेपर टू में आपको आ रही है बहुत सारी दिक्कत कि मैम कहाँ से कंटेंट पढ़ें, क्या पढ़ें, कैसे करें, तो आप क्या कर सकते हैं, हमारे कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। आपको जाना होगा Adda247 के ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है। एंड यहाँ पे जाकर के आपने ऑल कोर्सेज वाले सेलेक्ट सेक्शन पे जाकर के क्या करना होगा, यूजीसी को करना होगा सेलेक्ट, ठीक है जी। UGC NET जून 2024 को खोल लीजिएगा एंड व्यू ऑल कर लीजिएगा। ढेर सारे कोर्सेज हैं, आप अपने प्रेफरेंसेस के हिसाब से कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है जी। क्योंकि नेट जेआरएफ क्वालिफाई करने से आपको बहुत सारी एलिजिबिलिटी एंड बहुत सारे फ़ायदे जो हैं वो मिल जाते हैं, तो इसलिए क्या करेंगे, नेट जेआरएफ की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं आप कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करते टाइम वाई सेवन नाइन टू ज़रूर कूपन कोड लगा लीजिएगा ताकि आपको क्या मिल जाए, मैक्सिमम डिस्काउंट।